नवश्कार स्वागत है आपका 27 नीज में आपके साथ मैं हूँ संचीवनी चौधरी आमादमी पार्टी के रास्टिय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल रविवार को रोहतक के ओल्ड आई टी आई क्राउन में आयोजेत कारेकरता शपत ग्रेंड समारों में पहुँचे इस दोरान प्रदेश भर में राजय, लोकसभा, विदानसभा, ब्लॉक स्तर और सरकल स्तर के पताधिकारियों को शपर दलवाई गई समारों के दोरान अपने संबोधन में दिल्ली के मुख्यमंत्री ने कहा कि ये लोग बोल रहे हैं कि केजरिवाल को गिरफतार करेंगे ये लोग केजरिवाल को गिरफतार कर लेंगे लेकिन मेरी आवास को कैसे दबाओगे दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विंद केजरिवाल ने आगे कहा कि केजरिवाल को गोली मार दो केजरिवाल मर जाएगा लेकिन पीम आपको नींद में भी मेरी आवास सुनाई देगी मरने के बाद भी आपको मेरी आवास चैन से नहीं सोने देगी उन्होंने कहा कि अंग्रेजों ने भी यही सोचा था कि भगत सिंग सुखदेव को जेल में डाल देंगे जैसे ही जेल में डाला भगत सिंग और सुखदेव की आवाज घर घर में पहुँच गई उन्होंने कहा फिर अंग्रेजों ने सोचा भगत सिंग को फांसी दे दो लेकिन भगत सिंग के विचार आज सो साल के बाद भी जिन्दा है उन्होंने कहा कि ये बताना चाहते हैं कि केजरिवाल को गोली मार दोगे फासी पर चड़ा दोगे लेकिन केश्रिवाल के विचारों को कैसे दबाओगे उन्होंने कहा आप लोग घर घर जाना और भाजबा की भरस्ट केंदर सरकार की पोल खोलना आपको एक चीज का ध्यान रखना है अंदभक्तों से मत उलजना उन्हें नमशकार करना और आगे बढ़ जाना देश में दो कैटगरी है एक देशभक्त और दूसरी अंदभक्त अंदभक्त देशभक्त नहीं हो सकते हम किसी बेइमान को पार्टी में नहीं लेते और बिना किसी जात धर्म को देखे ही हर इंसान की मदद करते हैं दल्ली के मुखे मंतरी ने कहा कि पूरे देश में ब्रस्टाचार गुंडा गर्दी लूट पार्ट हो रही है प्रदान मंतरी नरेंद्र मोधी कहते हैं कि वो ब्रस्टाचारियों के खिलाफ लड़ रहे हैं वे उनको कहना चाहते हैं कि पूरे देश में यही नोटंकी चल रही है आज पूरे देश में चर्चाय हो रही है कि कोई कितना भी बड़ा अपराधी और पापी क्यों ना हो वो भाजपा जॉइन कर ले किसी की हिम्मत नहीं है कि उसको ED और CBI छू सके इनकी पार्टी में चले जाओ पूरा संरक्षन मिलेगा उन्होंने कहा कि ब्रस्टचारी वो नहीं जिसको ED ने पकड़ कर जेल में डाल दिया ब्रस्टचारी वो है जो ED के डर से भाजपा में चला गया जिसको ED ने पकड़ कर जेल में डाल दिया और भाजपा में नहीं गया वो कटर इमानदार है क्योंकि उसको पता है आज नहीं तो कल बाहर आ जाएगा उन्होंने कहा कि आज पूरे देश में एक ही चर्चा है कि प्रधानमंत्री का एक दोस्त है और वो उसके लिए ही काम करते हैं और असल में वो दोस्त ही देश चला रहा है बता दें कि अर्विंद केज़िवाल को E.D. ने गुरुवार को सुभा में अबकारी नीती मामले में पूछताज के लिए बुलाया था हाले कि केज़िवाल E.D. के सामने पेश नहीं हुए और M.P. में चुना प्रचार के लिए चरवाना हो गए अभी के लिए इतना ही ऐसी बड़ी खबरों के लिए देखते रहें सिर्फ N27 News पकड़ हर खबर पर आप देख रहे हैं N27 News पकड़ हर खबर पर